हालो एरवान माई नेम इस बगार असने टोड़े विल डिस्कूर्स हो यू के ब्रिंग तर्कॉइड वराइटी नियुर संटेंस जी आपका संटेंस के स्टॉक्चर मनोटनस नहीं होना चाहिए अगर आप संटेंस के स्टॉक्चर को चेंज करें तो उसका इंपक्ट जाता है of examiner की ऊपर रीडर की ऊपर तो आपने आपने sentences में वराइटि लानी है required आपका structure जो है वो उसमें repetition नहीं करनी है अपने monotonous structure नहीं लिखना आपने आपने follow करना है वो structure जिसमें variety हो जिसमें examiner बहुँर ना हो आपके reader के test बना रहे reading में तो कैसे करते हूं मैं आपको एक sentence को तीन तरीकों से लिखके दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं ये कि एक idea को एक idea आपके पास उसको तीन different तरीकों से कैसे present किया सकता है वो हम डिसनस करेंगे इस lecture में बहुत short और simple methodology के जरूब लेकिन start करने से पहले आप से कोंगा subscribe कर ले क्योंकि मैं daily आप से lecture शिर करता हूँ आपके लिए बनातों subscribe करें जैसे notification मिलेगा आप lecture देख लिया करें तो जी start करते हैं पहला मैंने sentence बनाया है the boy was wearing a black shirt जी the boy was wearing a black shirt इसमें वीरिंग आगया वर्पवे तोर पे यह पास का sentence है लेकिन है simple मैंने लिख दिये यह एक simple sentence है जो कि आप में से बहुत सारे बच्चे बनाते हैं simple sentence है लेकिन आप हर sentence को simple नहीं बना सकते आपके sentence में थोड़ी वराइक्टी तो होनी चाहिए अगर एक idea को आप बाबर डिसस कर रहे हैं या मुखतरी तरीके से डिसस कर रहे हैं तो आपका sentence का structure तो different होना चाहिए उसमें कुछ तो लगना चाहिए कि आप different ही किसे बात लिख रहे हैं तो दूसरे तरीके से कैसे लिए सकते हैं आप वह आप लिए सकते हैं फ्रेस्ट राल के सके कैसे आप यह ड्रेस्ट इन ब्लैक क्लोस है यह इसको कहते हैं फ्रेस्ट इन ब्लैक क्लोस को फ्रेस्ट का सब्जेक्ट नहीं होता फ्रेस्ट आपको information दे रही होती है फ्रेस्ट ब्यूटिफए का रहे थी सिंटेंस को सिंटेंस को आपके और फ्रेस्ट को कर रही है तो व्रेस् से से साइडीय का सेम था बलैक शर्ट में यहां लिखी मैं यहां पर क्लोस लिख دी आइडीया तो से में बलैक कुलॉसी की बात हो रही है लेकर यहां पर सॱ CJ की फार्म में था हैं यहां पर्जमapor قोसल तरह सीम्पल मेंelling इस स्कुर्फ कर दो हये तो सिम्पल से कर यह स्ट्रक्चर अराम से आजाएगा तो एक एक आइडिया था दूसरे तरीके से मैं आपको इसका दिया आप मैं सखाओंगा तीसरे तरीके से जी आई साब वाइड अब यह सब्सक्राइड यह होता क्या है यह जहां पर भी हू आता है क्लॉस के स्टार्ट में उसको रैलिडिव प्रौनौन केते हैं और यह होता क्या है है ये clause बन वहाँ ये clause clause subject होता है phrase का subject नहीं होता तीसरे sentence में ने यूज की clause दूसरे में मैंने यूज की phrase और पहले मैंने जो है वो ना phrase use की थी ने clause simple sentence था 3 तिसरे sentence आपका आ आ गया complex sentence क्योंकिवे मैं independent आ इंडिपैंडेन टॉस को दूसरे से पहले पहले से लिखा आइडिया सेम था ब्लैक शड का एक्सप्रेस किया तीन डिफरेंट तरीकों से तो यह होगी आपकी वराइटी सिंटेंस में आपके इसमें दर बहुर नहीं होगा सिंटेंस ट्रॉक्शर देखेंगा वोके कैसे वर्किंग कि यह इसको आता है कुछ नहीं कुछ आता है आपका पर डिफरेंशेट करेंगा अगर आप स्ट्रॉक्चर सीखें अपने सिंटेंस का ताकि आप सीएसे में कुछ तो कर सकें तो स्ट्रॉक्चर सीखें यह फ्रेज और क्लॉज के बारे में बच्चे मुझे पूचे कि कैसे लन करनी है तो मैं बता देता हूं आने वाले दिनों में फ्रेजिस क्लॉजिस की उपर सारे लेक्चर्स विद इसेंपल्स पास्ट पिपर्स के मैं अपलोड करने जा रहूं क्यूंकि मैंने आपको कहा था यह चैनल होगा जहां पर आप सीएसे तरी घर बैठे करें और मैं आप से वादा यह जरूर याद रखें कि एक आईडिये को आप तीन डिफर्ट तरीकों से लेख सकते हैं किस तरह इन टूल्स के इस्तमाल से तो ससाहिप करने देखते रहें दौाव में याद रखिएगा और अगर आप चाहते हैं मैं किसी इस पर लेक्चर बनाओं मुझे बताएं मैं उस प